अखंड जोती पत्रेका के अक्टूबर अंक में प्रकाशित यह कहानी अपने आप में विशिस्ट प्रेड़ना लेकर के आई है एक मेढग बड़ी उग्र तपस्या करने लगा शुद्र प्राणी को इतनी प्रबल निस्ठा देखकर भगवान शिव दयाद रहो उठे उन्होंने उससे पूछा वद्स तुझे कोई कस्ट तो नहीं है मेढग बोला भगवान पड़ोस में एक दुस्ट सर्प रहता है जो मुझे भै देता है उससे ध्यान में विग्न पड़ता है कोई ऐसा उपाय कीजिए जिससे मेरा भै दूर हो और मैं निश्चिन्त मन से तपस्या कर सकूँ भगवान शंकर ने मेढग को साब बना दिया अब उसे दूसरे साब का भै न रहा परन्तु थोड़े दिन में एक नेवला उधराने लगा मेढग को फिर भै उत्पन्न हो गया मेढग ने पुना भगवान शिव का ध्यान किया तो वे प्रगट हो गए कारण पूछने पर उसने नई व्यथा सुनाई भगवान ने उसे नेवला बना दिया नेवला बना मेढग सुख पूर्वक तब करने लगा अब एक बन विलाव उधर आने लगा और नेवले पर घात लगाने की सोचने लगा मेढग ने अपनी व्यथा पुना भगवान शिव के सम्मुक रखी तो भगवान ने उसे बन विलाव बना दिया कुछ दिन बाद सिही की आखें बन विलाव पर लगी तो शिव जी की क्रपा से उसे सिही का शरीर प्राप्थ हो गया इतने पर भी चैन न मिला शिकारी अपना जाल और धनुष संभाले सिही की घात में फिरने लगा मेढग ने आर्थ भाव से शिव जी को पुकारा जब वे पधारे तो उसने कहा प्रभू मुझे मेढग ही बना दीजिए सिही का शरीर छोड़ पुना उसी छोटे शरीर में लोटने की इक्षा करने वाले मेढग से आश्चर पूर्वक भगवान पशुपती ने पूछा ऐसा क्यों हो? मेढग बोला प्रभू भय कभी दूर नहीं होता और बाधाएं कभी समाप्त नहीं होती जीव जिस स्थिती में है उसी में कठनाईयों से साहस पूर्वक लड़ते हुए आगे बढ़ सकता है ऐसा मैंने समझा है यह बात सकते हो तो मुझे अपने असली शरीर में रहकर ही तपस्य करने का वरदान दीजी भगवान शिव संतुष्ट हुए और उसको फही वरदान दिया